Hello everyone, this is me Shivani Shivi और आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। सो, जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज है चार नवंबर, फोर नवंबर और आज है karwa chauth. सो karwa chauth वाले दिन अ, लोगों के घर तरह तरह के पकवान बनते हैं, लाइक छप्पन भोग एक तरह से हम कह सकते हैं, छप्पन भोग की एक थाली तैयार की जाती है। और मैं आप सबसे भी ये कहना चाहूँगी, आपके घर में karwa chauth वाले दिन क्या क्या स्पेशल बनता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सो, मेरे घर में भी बहुत सारी रेसिपी बनती है, तो आज मैं आप सबके साथ वही शेयर करूँगी। सो, चलिए फिर फटाफट से रेडी करते हैं अपनी karwa chauth की स्पेशल थाली। और एक बात और, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से जाइए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, सो ये है काली उड़द की दाल। इसको मम्मी ने रात में ही भिगो के रख दिया था, तो अब सुबह इसको अच्छे से धो लिया। इस तरीके से इसके छिलके जो हैं वो उतर जाते हैं अच्छे तरीके से। और आप इसी तरीके से पानी में आप हाथों से इस तरीके से उसे धो सकते हैं। और आप देखेंगे जैसे पानी निकल रहा है तो साथ साथ ये जो है इसके छिलके वो भी अपने आप निकल रहे हैं। तो अब मैं क्या करूँगी, अब मैंने मिक्सी का ये जार लिया है और अब मैं मिक्सी में जो सारी दाल मैंने धोई थी अच्छे से वो अब हम इसमें आ, मिक्सी में डाल रहे हैं और इसे अच्छे से ग्राइंड करेंगे। ओके, तो पानी आप अच्छे से साफ़ करने के बाद आप दाल अच्छे से मिक्सी में पीस लीजिए और आप देख सकते हैं कि दाल जो है वो अच्छे से पिस चुकी है। तो ये थोड़ा सा दरदरा है, वैसे अच्छे से ये दाल जो पिस चुकी है, फाइन पेस्ट इसका रेडी हो चुका है। और अगर आपको लगता है कि और ज़रूरत है और इसको बारीक करने की तो आप वो भी कर सकते हैं। और उसके बाद ये मैंने इसमें नमक डाला है, ये नमक मैंने डेढ़ चम्मच, इसमें छोटा चम्मच जो है वो नमक डाला है और ऊपर से जीरा। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे ये थोड़ी सी हींग। हींग जो है वो डाइजेशन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, तो इसलिए मैंने थोड़ी सी ली है। और ये अब मैं इसमें डाल रही हूँ हरी मिर्च। हरी मिर्च के बाद ये हरा धनिया मैंने अच्छे से इसको धो के अच्छे से कट कर लिया था और अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो अब आपको लग रहा है, जो मुझे लगा था कि हाथ से इसको ज़्यादा अच्छे से हो जाएगा, तो इसको हाथ से अच्छे से मिक्स किया है। और इसको आप 10 से 15 मिनट के लिए किसी भी ठंडी जगह पे रख सकते हैं। और अगर इसको चेक करना है ये अच्छे से फिटा या नहीं, तो एक कटोरी में पानी लीजिए और इसमें एक बूंद डालिए और देखिए ये अपने आप ऊपर को आ गया है, तो इसके मतलब ये अच्छे से फिट चुका है। ओके, तो इतने में जो तेल है वो भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो चलिए फटाफट से उड़द के दाल के हम वड़े बना लेते हैं फटाफट से। और ये मुझे मेरे सबसे ज़्यादा फेवरेट हैं, तो मैं मम्मी को हमेशा बोलती हूँ कि जब भी ये वड़े बनाना, ये हमेशा ज़्यादा ही बनाना, क्योंकि स्पेशली ये जो वड़े हैं दाल के मुझे बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप सब ने भी नॉर्मल पकोड़े खाए होंगे, गोभी के बनते हैं, प्याज के भी बनते हैं, टमाटर के भी बनते हैं, लेकिन मैं भी आप सबसे सिर्फ ये कहना चाहूँगी कि एक बार ये वाले पकोड़े ज़रूर ट्राई करना, मतलब आप सब भी फ़ैन हो जाओगे इस पकोड़े के, बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। और वैसे ही उड़द की दाल वैसे ही बहुत हेल्दी होती है, बहुत अच्छी होती है, तो इसके ज़रूर पकोड़े बनाएँ और ज़रूर खाएँ।
ओके सो फाइनली जो वड़े हैं वो रेडी हो चुके हैं और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हैं, खाने में भी बहुत ही अच्छे हैं, स्वादिष्ट होते हैं और बहुत ही क्रंची हैं। और आप देख सकते हैं इसको अंदर से भी मैं इसको आपको एक बार दिखा देती हूँ कि किस तरीके से। ओके सो ये देखिए इस तरीके से जो है बहुत ही अच्छे से अंदर से भी पक चुके हैं, बिल्कुल कोई भी कमी नहीं है। ओके तो karwa chauth वाले दिन हमारे घर दही वड़े भी बनते हैं, तो मैंने कुछ वड़े इसमें भी डाल दिए हैं और ये दही जो है मैंने घर पे ही इसे जमाया है। ओके सो अब जो नेक्स्ट रेसिपी है वो है अब हमें कढ़ी बनानी है। कढ़ी के लिए तो अभी हमें बेसन की ज़रूरत है, तो ये बेसन मैंने लिया है और इसे अच्छे से छान लिया है। छानने के बाद अब मैं इसे अच्छे से फेंटने वाली हूँ। आप जितना भी बेसन लिया है क्वांटिटी के अकॉर्डिंग, उस अकॉर्डिंग ही आप इसमें पानी लेंगे और पानी लेने के बाद आप इस तरीके से हल्के हाथों से इसे फेंटेंगे। तो थोड़ी देर फेंटने के बाद ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा और आप देख सकते हैं। ओके तो अब ये मैंने इसमें डाली है हरी मिर्च। हरी मिर्च के बाद ये है कड़ी पत्ते। कड़ी पत्ते के बाद ये है हरा धनिया और हरा धनिया के बाद अब मैं इसमें डालूँगी अजवाइन एंड जीरा। जीरा डालने के बाद इसे हम अच्छे से, इसको भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे हल्के हाथों से। और हाँ, स्वाद अनुसार इसमें आप नमक भी डालेंगे और नमक डालने के बाद इसे अच्छे से हल्के हाथों से फेंट लेंगे ताकि जितनी भी सारी चीज़ें हमने डाली हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो अब ये फिट चुका है। उसके बाद ये मैंने थोड़ी सी इसमें अदरक डाली है। अदरक डालने के बाद आपको जिसके भी पकौड़े डालने हैं आप डिवाइड कर सकते हैं। इस साइड आप प्याज रख सकते हैं या आलू रख सकते हैं, जो भी है, बट मैंने उसे अच्छे से मिक्स कर लिया ताकि वो अच्छे से मिक्स हो जाए। और उसके बाद अभी मैं इसमें ये मैंने गोभी ली है, गोभी के भी मैं बना रही हूँ पकौड़े अलग से। और इसके बाद अभी हम इसमें आलू आलू के भी पकौड़े बनाने हैं तो उसके लिए भी आलू भी हम लेंगे। और आलू लेने के बाद इसे भी अच्छे से उसी में रख लेंगे। और इतने में देख सकते हैं आप तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है, तो फटाफट से पकौड़े हम रेडी कर लेते हैं। तो ये पहले गोभी के बन रहे हैं, गोभी के पकौड़े फटाफट से इसमें डालते हैं। और तो अभी ये सारे जिस जितना भी स्पेस है आप उस हिसाब से इसको कवर कर सकते हैं। और जैसे ही आपको लगे कि ये एक एक तरफ से पक चुके हैं अच्छे से, तो आप इसे दूसरी तरफ पलट देंगे। और दूसरी तरफ से भी इस तरीके से आप देख सकते हैं, तो इस तरीके से अच्छे से पक जाएंगे। और जैसे ही आपको लगे अच्छे से दोनों साइड से फ्राई हो चुके हैं, दोनों साइड से पक चुके हैं, तो हम फटाफट से इसे कढ़ाई में से निकाल लेंगे। ओके, तो अब इसी तरीके से आलू के भी पकौड़े बनाने हैं। एक एक करके आप इसमें डाल सकते हैं जितना भी स्पेस लग रहा है। और हाँ, तेल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद ही पकौड़े आप जो भी बना रहे हैं तभी डालें। तो अब ये दोनों तरफ से पक चुके हैं, तो मैं फटाफट से अब इसे कढ़ाई में से निकाल लेती हूँ।
ओके सो चलिए फटाफट से अब इसी तरीके से प्याज के भी पकौड़े बना लेते हैं। प्याज के भी पकौड़े बहुत टेस्टी होते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा क्रंची होते हैं। तो इसी तरीके से अगर आपको और भी किसी के पकौड़े बनाने हैं तो आप यही सेम तरीके से आप बना सकते हैं। जैसे अच्छे से तेल गर्म हो जाए और बीच में आप उसे चेक करते रहें कि वो वन साइड पके हैं या नहीं, और जैसे ही पक जाए उसे आप फटाफट से कढ़ाई से बाहर निकाल लेंगे। चलिए फटाफट से अब कढ़ी बनाने की तैयारी कर लेते हैं। तेल थोड़ा सा गर्म हुआ है, इसमें मैंने डाली है मेथी। मेथी को अच्छे से तेल में मिक्स कर लेंगे, जैसे गोल्डन ब्राउन होती है। इसमें हम डालेंगे जीरा, और जीरा भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद ये है राई, सरसों भी आप डाल सकते हैं, और ये है थोड़ी सी हींग। हींग डालने के लिए मैंने थोड़ा कढ़ी पत्ते भी डाले हैं, और कढ़ी पत्ते डालने के बाद ये हल्दी मैंने घर पे पीसी थी, और ये है सूखा धनिया। और इसे अच्छे से सूखा धनिया डालने के बाद पिसा हुआ जो धनिया होता है वो, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये अब देख सकते हैं आप अच्छे से फ्राई होने के बाद ही मैंने इसमें हरी मिर्च डाली है, जब उसका तेल ऊपर आने लगा था। ओके सो अब कढ़ी बनाने के लिए मैंने दही और बेसन को अच्छे से फेंट लिया है, और ये जो मसाला रेडी हुआ था इसमें जो मैंने दही और बेसन को फेंटा था अच्छे से, वो अब हम इसमें डाल देंगे। आप देख सकते हैं कि 15 से 20 मिनट बाद ये जो कढ़ी है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है। जो कलर है वो बहुत ज़्यादा अच्छा आया, बहुत डार्क येलो आया है। सो कढ़ी के साथ ये मैंने चावल भी बना के रखे हैं। सॉरी, इसको बनाते हुए जो शूट था वो रह गया, तो शूट आपको दिखा नहीं पाई। ओके सो चलिए अब बारी है पूड़ियाँ बनाने की। फटाफट से हम पूड़ियाँ भी बना लेते हैं, और मैं और मम्मी सुबह से बना रहे हैं तो हम दोनों ही बहुत ज़्यादा थक चुके हैं। सो फटाफट से अब ये रेडी हो जाए तो हम थोड़ा रेस्ट भी कर लें। सो आप इसी तरीके से देख सकते हैं तेल में एक एक पूड़ी अगर आपको ज़्यादा बनानी है तो आप ज़्यादा बना सकते हैं, अदरवाइज़ एक एक दो दो पूड़ियाँ आप डाल के फटाफट से आप कढ़ाई में से उसे निकाल सकते हैं। तो वो बहुत ईजिली बन जाती हैं पूड़ियाँ भी। अगर आप कहेंगे तो मैं इसके अलग से भी बना के आपको अलग से भी लहसुन इसका दे दूँगी। तो चलिए फिर जो फाइनली जो karwa chauth की स्पेशल जो थाली होती है, क्योंकि मम्मी जो होती हैं वो सुबह से भूखी होती हैं, तो ऑफ कोर्स जब रात में व्रत तोड़ते हैं तो सब कुछ खाने का मन करता है, लेकिन उस टाइम भी नहीं खाया जाता है। तो ये बहुत सारी रेसिपी बनी है, ये बहुत ही ऑलमोस्ट हर किसी के घर में बनती है karwa chauth वाले दिन। आज का दिन जो होता है वो बहुत ज़्यादा स्पेशल होता है। और अब खाना बनाने के बाद आ, मम्मी को रेडी होना है, उसके बाद चांद का वेट करना है। तो अब इसी तरीके से आप भी karwa chauth की थाली रेडी कर सकते हैं, बहुत आसान है। और अगर आपके घर और भी रेसिपीज़ बनती हैं तो आप वो भी मेरे साथ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके शेयर कर सकते हैं कि आपके स्टेट में किस तरह की रेसिपी बनती है और किस तरीके से karwa chauth सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये देखिए मेरी जो ये ये जो मम्मी की karwa chauth वाली थाली है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है और अब बारी है चांद देखने की।
तो चंदा मामा ने आज बहुत ज़्यादा वेट कराया है, पौने दस हो रहे हैं तब जाके जो चांद है वो नज़र आया। मुझे लग रहा है कि आपको नहीं दिख रहा होगा, ये बिल्कुल मिडल में ये हल्की सी जो डॉट दिख रही है वो है चांद। और तो अब मम्मी फटाफट से जल दे के अपना जो फास्ट है वो खोलेंगे। और आज बहुत ज़्यादा लेट हुए हैं, बहुत ज़्यादा वेट करवाया है, पौने दस हो रहे हैं, आज तक कभी भी नहीं ऐसा हुआ कि इतनी लेट चांद आया हो। तो चलिए कोई नहीं, देर से आया है बट आ गया। और तो बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन था, इस वजह से जो था वो चांद जो था वो क्लियर नहीं दिख रहा था, बट आ, लेकिन बहुत लेट आया, बहुत लाइट दिख रहा है। आई होप आप सबको विजिबल है या नहीं, बिल्कुल जो हल्की सी वाइट डॉट सी दिख रही है वही है चांद, क्योंकि कैमरे में वो ठीक से कैप्चर हो नहीं पाया। बट तो चलिए कोई नहीं, अब आ गए हैं तो मम्मी फटाफट से अब जल दे के अपना फास्ट खोलेंगे और फिर हम फटाफट से ये जो हमने karwa chauth की स्पेशल थाली तैयार की है वो हम सारे घर में खाएंगे पिएंगे। और सो चलिए आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको आज का लेसन पसंद आया होगा और सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिएगा। Okay, bye bye.